हमारे हिंदू धर्म में हमें यह सिखाया जाता है कि जब भी हमसे कोई बड़ा या सम्मानित व्यक्ति मिले तो हमें उसके पैर ज़रूर छूने चाहिए। लेकिन हमारे शास्त्रों में यह भी बताया गया है कि कब और कैसे लोगों के पैर व्यक्ति को नहीं छूने चाहिए। तो आज हम इस वीडियो में यही बताएंगे कि शास्त्रों में वह कौन से पांच लोग हैं जिनके पैर छूने से आपके सारे पुण्य नष्ट हो जाएंगे। नंबर एक, शमशान से लौट रहा व्यक्ति। जो व्यक्ति शमशान से लौट रहा हो उसके पैर नहीं छूने चाहिए, क्योंकि अंतिम संस्कार से लौटने के बाद व्यक्ति अशुद्ध हो जाता है। नंबर दो, सोता हुआ व्यक्ति। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार यदि कोई व्यक्ति सो रहा हो या लेटा हुआ हो तो उसके पैर भी नहीं छूने चाहिए। ऐसा करने से उस व्यक्ति की आयु कम हो जाती है। वैदिक शास्त्रों के अनुसार केवल मृत शैया पर लेटे हुए व्यक्ति के ही पैर छुए जाते हैं और किसी के नहीं। इसलिए आपको ऐसी गलती करने से हमेशा बचना चाहिए। नंबर तीन, मंदिर में उपस्थित व्यक्ति। मंदिर में यदि कोई व्यक्ति आपको मिल जाता है तो उसके पैर कदापि ना छुएं, क्योंकि मंदिर में भगवान से बड़ा कोई नहीं होता है। यदि हम भगवान के सामने किसी भी मनुष्य के पैर छूते हैं तो यह ईश्वर और मंदिर दोनों का अपमान माना जाता है। नंबर चार, अपनी पत्नी के पैर ना छुएं। पति को भूलकर भी अपनी पत्नी के पैर नहीं छूने चाहिए। ऐसा करने से परिवार पर संकट आता है और दरिद्रता आ जाती है। शास्त्रों में कहा गया है कि पत्नी को अपने पति के चरण स्पर्श करने चाहिए। ऐसा करने से परिवार का सौभाग्य बढ़ता है और खुशियां आती हैं। नंबर पाँच, यदि कोई व्यक्ति ध्यान कर रहा हो तो ऐसा कहा जाता है कि यदि कोई व्यक्ति ध्यान कर रहा हो, पूजा कर रहा हो तो उसके चरण स्पर्श नहीं करने चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो पूजा कर रहे व्यक्ति का ध्यान भंग होता है और आपको आशीर्वाद मिलने की जगह दोष लगेगा। अतः उपयुक्त बताए गए व्यक्तियों के पैरों को छूने से आपकी ज़िंदगी में परेशानियों की भरमार आ सकती है, तो इन लोगों के पाँव कदापि ना छुएं। Thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel. Thank you. Thanks a lot again.